मेरे YouTube के साथियों, आशा करता हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। जैसा कि इस चैनल का प्रयास हमेशा से रहा है कि आपको अच्छी और ज्ञानवर्धक बातें बताई जाएँ, तो आज भी हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही अच्छी बातें जो कि मूली के ऊपर है। जैसा कि हम जानते हैं, सलाद के रूप में मूली का इस्तेमाल हर घर में किया जाता है और मूली काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। मूली वैसे तो इसका वैज्ञानिक नाम रफेनस सटाइवा है, जो कि सरसों की के परिवार यानी सरसों की फैमिली से आता है और ये एक रूपांतरित जड़ है, मतलब ये जड़ के रूप में ज़मीन के अंदर पाया जाता है और ठंड में इसका उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है। तो हमारा जो हमारी जो प्रकृति है इन्हीं सब्जियों से भरपूर है। और तो आइए हम लोग पहले मूली के कुछ फ़ायदे जान लेते हैं। मूली में फ़ाइबर की मात्रा बहुत अधिक होती है, जिसका इस्तेमाल पेट के लिए और पाचन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि इसमें विटामिन ए के साथ साथ कैल्शियम, आयरन जैसे पोषक तत्व तो भरपूर मात्रा में हैं ही, जो शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। आज हम इस चैनल के माध्यम से आपको बताएँगे कि मूली का इस्तेमाल किस तरीके से हम करें जो हमारे लिए लाभकारी हो। कभी-कभी गलत खान-पान से हमारे शरीर पर बहुत बुरा प्रभाव भी पड़ता है। इसीलिए आज का जो हमारा टॉपिक है, जो हमारा विषय है, इस बात पर है कि मूली का प्रयोग किस तरह से करें कि हमें हमेशा फ़ायदा ही हो। जैसे नंबर एक कि मूली के साथ साथ कभी संतरा नहीं खाना चाहिए, क्योंकि दोनों की प्रवृत्ति जो होती है विपरीत होती है और एक साथ सेवन करने से कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो सकती है। खीरा, मूली और खीरे को एक साथ सलाद के रूप में खाया जाता है, लेकिन कभी भी इनका एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए, नुकसानदायक हो सकता है। चाय, मूली के साथ चाय का भी सेवन नहीं करना चाहिए, इससे कब्ज और एसिडिटी बढ़ जाती है। करेला, मूली के साथ करेले का सेवन भी नहीं करना चाहिए, इसमें सांस और हार्ट से जुड़ी बीमारियाँ हो सकती हैं। पनीर, अगर आप घर में पनीर बना रहे हैं तो कृपया उस दिन मूली खाना रोक दें या मूली का प्रयोग ना करें, क्योंकि मूली और पनीर का भी एक साथ करने से स्किन संबंधी समस्याएँ हो सकती हैं। दूध, खासतौर रात में हमेशा दूध हम लोग पीते हैं, तो कोशिश करिए कि मूली का सेवन दिन के समय करें और रात में दूध के साथ का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे भी स्किन संबंधी प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट, मूली के ज़्यादा सेवन से शरीर में पानी की कमी पैदा हो सकती है। प्रकृति ने हमें जो भी कुछ दिया है उसका हम सीमित मात्रा में और बैलेंस रूप में इस्तेमाल करें तो हमारे शरीर को लाभ मिलेगा। तो मूली अगर अधिक खाते हैं तो उसके बाद ज़्यादा पानी पिएं, क्योंकि मूली शरीर में पानी की कमी को बना सकता है।
अगर आपको लो ब्लड प्रेशर है, अगर किसी को ब्लड प्रेशर लो रहता है, वैसे तो अधिकतर लोगों को ब्लड प्रेशर हाई की शिकायत है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको ब्लड प्रेशर बीपी हमेशा लो रहता है, चक्कर आता है तो ऐसे लोगों को ध्यान देना है कि मूली का सेवन कम और सीमित मात्रा में करें, क्योंकि ऐसा न करने से वो बीपी को और ज़्यादा घटा देता है, जिससे कि उन्होंने उन्हें चक्कर की समस्या या थकान लग सकती है। तो आशा है कि दोस्तों, आपने मूली के फ़ायदे के साथ साथ इसको सेवन करने का तरीका और किन किन चीज़ों के साथ सेवन ना करें, ये सब आप अच्छी तरह से जान गए होंगे। और उम्मीद है कि आप इस तरीके से सेवन करके मूली के फ़ायदे का आनंद उठा सकते हैं। तो आज के चैनल में सिर्फ़ इतना ही। आगे और भी हम अन्य विषयों पर अच्छी जानकारियाँ लेकर आपके सामने आएँगे। इस चैनल का सतत प्रयास यही रहता है कि आपको अच्छी से अच्छी स्वास्थ्य और सब्जियों के बारे में, फलों के बारे में अच्छी जानकारी दी जा सके। तो स्वस्थ रहिए।